दोस्तों फिर से लेके आए हैं देखिए आपके लिए एक ज़बरदस्त कंपनी, और आपसे पहले ही कहा था एक शेयर ले लो। आप तीन चार दिन पहले ये वीडियो बनाई थी और आज देखिए पंद्रह परसेंट का इसने अपर सर्किट मारा है। सुबह से ही लोक रहा अपर सर्किट में और टूटा ही नहीं। करोड़ों में इसका आज ट्रेडिंग वॉल्यूम हुआ। कौन सा ये शेयर है देखेंगे इसको, क्या इसका फंडामेंटल्स है और क्या न्यूज़ है वो भी हम देखेंगे। लेकिन उससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो हमारे चैनल पर मिलती रहती है आपको और मार्केट की जो भी न्यूज़ है सबसे पहले आपको यहाँ मिल जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं पहले डिलीवरी परसेंटेज और ट्रेडिंग वॉल्यूम कंपनी का आज का। देखिए पहले देखते हैं बीएसई पर, आप डेट देख सकते हैं दो नवंबर और तीन बज के तिरपन मिनट पर ये डाटा आया है लास्ट में। और क्वांटिटी ट्रेड हुई है इसमें सात करोड़ सैंतीस लाख साठ हज़ार नौ सौ तेईस की। डिलीवरी उठाई गई है तीन करोड़ इकसठ लाख उन्यासी हज़ार सात सौ तैंतीस की। और परसेंटेज जो रहा है डिलीवरी का वो रहा है उनचास पॉइंट जीरो फाइव परसेंट। इसी को आप एन एस सी पे भी देखेंगे। देखिए तो देखिए पहले देखते हैं इसके कल के लिए ऑर्डर। तो कल के लिए ऑर्डर लगे हुए हैं पिछहत्तर लाख इक्यावन हज़ार छः सौ साठ का ये ऑर्डर लगा हुआ है कल ए एम ओ के लिए। तो कल भी अपर सर्किट में ही कंपनी के रहने की उम्मीद है। और देख लेते हैं आज का जो मार्केट में रहा उसका क्या ट्रेडिंग रही, क्या वॉल्यूम रहे और क्या इसके डिलीवरी रही वो देखते हैं। देखिए तो ये देखिएगा यहाँ पर भी एक करोड़ पैंतीस लाख इकतीस हज़ार सात सौ अट्ठारह ट्रेड क्वांटिटी हुई और जो डिलीवरी उठाई गई वो उठाई गई एक करोड़ तेईस लाख दो हज़ार छियालीस शेयर की और परसेंटेज रहा नब्बे पॉइंट इक्यानवे परसेंट। एन एस सी की डिलीवरी बहुत मायने रखती है। देखिए तो बहुत शानदार कल को भी आपको ये अपर सर्किट में ही जाते हुए दिखेगा ये शेयर। देख लेते हैं कौन सा शेयर है, क्या करती है कंपनी और क्या नोटिस था जिस कारण ये भागी। देखिए यहाँ आप नाम भी देख सकते हैं कंपनी का, M P S infotech limited, या इसको हम visesh infotech भी बोलते हैं। और नीचे देखेंगे देखिए नोटिस आया है, इसका आया है, सब्जेक्ट है intimation of board meeting of consideration of unaudited financial result for quarter half yearly ended September तीस दो हज़ार बाईस। मतलब इसका जो है 2022 का 30 सितंबर का जो क्वार्टर है, सेकंड क्वार्टर, इसके रिजल्ट ये अनाउंस करने वाले हैं, जिस कारण से ये भागी है कंपनी। और ये आएगा देखिए आप 14 नवंबर को इस रिजल्ट के आने की संभावना है। देखिए 14 नवंबर को इसकी जो मीटिंग होगी उसमें इसका रिजल्ट आएगा। कंपनी के फंडामेंटल्स देख लेते हैं अब, चलिए। तो देखिए ये जो है कंपनी छोटी कंपनी है, 328 करोड़ का मार्केट कैप है, सत्तासी पैसे इसका करंट प्राइस है और एक रुपये पचहत्तर पैसे हाई गया था और पंद्रह पैसे लो था इसका, क्योंकि ये पहले रेगुलर ट्रेड नहीं होता था। फिर इसने फीस भरी अपनी, फिर उसके बाद जब से रेगुलर ट्रेड होने लगा तो बहुत अच्छी इसने रैली दिखाई, लेकिन फिर एक हाई मार के फिर नीचे चला गया। बुक वैल्यू है एक रुपये सोलह पैसे की, तो अपनी बुक वैल्यू से नीचे मिल रहा है ये। कंपनी के पीयर कंपेरिजन देख लेते हैं, टाटा इलेक्सी, माफासिस, एल एन टी और परसिस्टेंस सिस। तो ये कुछ कंपनियां हैं जो इसकी कॉम्पिटिटर हैं। कंपनी के रिजर्व देख लेते हैं और बोरोइंग देख लेते हैं। तो देखिएगा कि रिजर्व हैं कंपनी के पास इकसठ करोड़ के रिजर्व हैं, बहुत शानदार रिजर्व हैं और बोरोइंग भी है, कर्जा भी है तेईस करोड़ का, लेकिन इकसठ करोड़ के रिजर्व के सामने तेईस करोड़ का कर्जा कोई मायने रखता नहीं है, इसलिए ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री ही है कंपनी। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो थोड़ा सा आपको थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा ख़राब दिखेगा, एक पचानवे ही रहा है बस प्रमोटर्स के पास, बाकी सारा का सारा माल पब्लिक के पास है। तो थोड़ी रिस्की कंपनी ये हो जाती है। लेकिन इसमें क्या है कि आपने देखा पीछे कर्जा भी था कंपनी के पास, तो कर्जा जो है इसने वो बेच, ये अपने सेल करके प्रमोटर्स ने अपने शेयर फिर कर्जा अपना कम किया था, तो उस वजह से प्रमोटर होल्डिंग कम हो गई है। लेकिन फ्यूचर में कंपनी अच्छा भी कर सकती है, लेकिन रिस्की कंपनी है, तो प्लीज़ अपने रिस्क पर ही इसमें रिस्क को अपने देखकर फिर इसमें इन्वेस्ट कीजिएगा। सेल्स वगैरह देख लेते हैं। देखिए जहां 10 लाख की 2020 में थी सितंबर में, यही अब 14 लाख की हो गई है सेल्स बढ़कर। और कंपनी जो है अभी इसका अगर प्रॉफिट हम देखें तो फ़िलहाल लॉस में ही है कंपनी। तो अगर आप देखिए इसमें, लेकिन लॉस से कम हुए हैं, एक तैंतीस था, एक चालीस था, अब एक चौदह रह गया है। तो अगर इसमें इन्वेस्ट अगर आप करना चाहते हैं तो अपने रिस्क पे ही कीजिएगा। कंपनी में जो ये है देखिए कंपाउंड सेल्स ग्रोथ, ये अब जाके पॉजिटिव में आ रही है, पहले नेगेटिव में थी सारी। और कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो भी अब पॉजिटिव में आ गई है पिछले तीन साल से। और अगर सी ए जी आर देखें स्टॉक का तो शानदार रहा है, पिछले पाँच साल से ही सत्तर परसेंट का, तीन साल में एक सौ इकतालीस परसेंट और एक साल में ढाई सौ परसेंट का एक सी ए जी आर अच्छा दिया है कंपनी ने। तो ये चीज़ कंपनी के फेवर में जाती है एक। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो आपको हमेशा मिलती रहती है हमारे चैनल पर। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।